हेलो एवरीवन, आज का जो वीडियो है वो मैथमेटिक्स के टर्म से रिलेटेड है। थोड़ा सा मैंने आपके टाइम टेबल में चेंजेस करे हैं। मैथ का वीडियो जो आप देखेंगे वो एक वीडियो है जिसमें आपको मैथमेटिक्स का रिलेशनल फंक्शन समझाया गया है, जो कि अजय सर के द्वारा वीडियो जो है मेरे पास दिया गया है, जिसको मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस वीडियो में आपको फंक्शंस के बारे में बताया गया है। आप इस एक वीडियो को मैंने नंबर ऑफ पार्ट में जो है डिवाइड कर दिया है और एक एक पार्ट आपको केयरफुली सुनना है, देखना है कैसे क्या कर रहे हैं और उसको समझना है। कोशिश यही करेंगे कि हम लोग आपको समझाने की कोशिश करें, आप समझने की कोशिश करें, अच्छे से अच्छी पढ़ाई करें। इसी उम्मीद के साथ में इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं।
दीजिए और इसमें one three six, one three six seven. हमको एकदम कंफर्म पता है कि ये जो है एक दूसरे से क्या है, ऑर्डर्ड पेयर में है, तभी तो हम लिखे थे। ये क्या है, एक तरह से ऑर्डर्ड ही पेयर है ना। तो कुछ ना कुछ आपका ये चीज क्लियर हुआ होगा, समझे होंगे बात को, ठीक है। बहुत इजी है ये डोमेन और रेंज। आ गया ना समझ में दोस्तों। चलिए अब हम लोग आते हैं टाइप्स ऑफ रिलेशन में, एकदम ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है ना। टाइप्स ऑफ रिलेशन बहुत मेन है दोस्तों, ठीक है। इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं सबसे पहले एम्प्टी रिलेशन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग एम्प्टी रिलेशन, ओके। फिर उसके बाद यूनिवर्सल पढ़ेंगे, फिर आइडेंटिटी पढ़ेंगे, फिर इनवर्स पढ़ेंगे, फिर उसके बाद जो हमारा तीन मेन आएगा कौन सा, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, ठीक है। ये तीनों को आप समझ जाएँगे तो इक्विवेलेंस भी अपने आप क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बस इतना ही पढ़ना है इस वीडियोस में, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं टाइप्स ऑफ रिलेशन से, और पहला टॉपिक है वो हमारा एम्प्टी रिलेशन। एम्प्टी रिलेशन से आप क्या समझते हैं? इसको हम लोग नल रिलेशन भी कहते हैं और वॉइड रिलेशन भी कहते हैं, ठीक है। एम्प्टी रिलेशन से आप क्या समझते हैं? एम्प्टी मतलब साफ साफ बात है कि भाई खाली, ठीक है, कुछ नहीं, जहाँ कुछ ना हो उसी को हम लोग एम्प्टी कहते हैं, ठीक है। ये तो बात हो गया। अब इसको हम लोग एम्प्टी रिलेशन को मैथमेटिक्स लैंग्वेज में किस तरह से पढ़ेंगे, चलिए शुरू करते हैं, एकदम डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। सब चीज आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, सब आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। तो ऐसा सेट जिसके अंदर आप कोई भी एक भी एलिमेंट नहीं लिख पा रहे हैं, जैसे मान लीजिए वन टू थ्री फोर इस तरह से एलिमेंट लिखते हैं ना, तो मान लीजिए नहीं लिख पा रहे हैं कोई भी सेट में, तो उसी को हम लोग एम्प्टी रिलेशन कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज that, अ, सबसे पहले कंसिडर करिए एक सेट को, considered a relation R in set A मान लेते हैं, ठीक है। सेट ए में मान लीजिए वन टू थ्री है। अब आप बोलिएगा कि भाई वन टू थ्री क्यों लिख दिए, अभी तो आप बताए थे कि आप नहीं लिख पाए तो उसी को हम लोग एम्प्टी रिलेशन कहते हैं, लेकिन आपने तो यहाँ लिख दिया। तो दोस्तों हमने यहाँ पर आपको समझाने के लिए लिखा है, ठीक है, वन टू थ्री। जैसे मान लीजिए कोई भी एक कंडीशन ले लेते हैं, ठीक है, कंडीशन क्या है, इसी क्वेश्चन के साथ ध्यान से सुनिएगा कि मान लीजिए एक रिलेशन है R is equal to A B. अब ए बी जो है वो क्या है, ए बी जो है वो एक तरह का एलिमेंट है, ठीक है। अगर इसी को आप सेट ए को सेट ए से कार्टेशियन प्रोडक्ट करेंगे तो आएगा ना वन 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 टू इस तरह से। तो जो वन वन आएगा, जो वन टू आएगा, वो उसको हम लोग डिनोट करेंगे ए से, यानी कि जो मान लीजिए यहाँ पर रफ में सीखिए इस तरह का आता है, मान लीजिए वन टू आता है, तो ये क्या है, ए है, और ये क्या है, बी है। ये चीज क्लियर हो गया इस तरह से। तो ए बी जो है सच डैट, इसको हम लोग सच डैट कहते हैं, ठीक है। A plus B is equal to ten मान लेते हैं। मान लीजिए एक ये कंडीशन है, ठीक है, और आपको बताना है कि क्या ये एम्प्टी रिलेशन को फॉलो कर रहा है। ध्यान से सुनिएगा, एम्प्टी रिलेशन को क्या ये फॉलो कर रहा है, आपको ये बताना है साफ साफ बात। तो कैसे पता चलेगा, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालेंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस ए, यानी कि ए का जो वैल्यू लिखा हुआ है वन टू थ्री, वो आप लिख दीजिए, बीच में क्रॉस, फिर वन टू थ्री लिख दीजिए। अब इसका तो आप निकाल सकते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट, हमने बहुत बार बताया है कार्टेशियन प्रोडक्ट किस तरह से निकाला जाता है, ठीक है। तो वन वन निकल गया, वन टू निकल गया और वन थ्री, इसी तरह से आप निकालिए, ठीक है। टू टू और टू थ्री और हो जाएगा इधर three one three two three three. अब चेक करना है कि क्या हमने जो कार्टेशियन प्रोडक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है क्या ये सही लिखा हमने। तो हमने आपको बताया था कि थ्री एलिमेंट यहाँ पर है, थ्री एलिमेंट यहाँ पर है, तो थ्री थ्री जा नाइन। क्या हमने नाइन पेयर यहाँ पर लिखा हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, हाँ बिल्कुल हमने सही लिखा है कार्टेशियन प्रोडक्ट, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा कि ये जो है वो ए है और ये क्या है, बी है, ये ए बी है, ये भी ए बी है। अब कंडीशन यहाँ पर ये दिया हुआ है हमारे पास कि क्या ये कंडीशन बताइए कि एम्प्टी रिलेशन को फॉलो कर रहा है, अगर कर रहा है तो हाँ ये जो सेट है वो एम्प्टी रिलेशन है। कैसे, जैसे मान लीजिए कि a plus B is equal to ten बोल रहा है, ठीक है, ये ए है, ये क्या है, बी है। अब इसको आप जोड़ते हैं तो क्या ये टेन आ रहा है? तो देख रहे हैं बिल्कुल भी टेन नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा, नहीं ना आ रहा है। इसमें भी टेन नहीं आ रहा है, इसका हाईएस्ट यहाँ पर वैल्यू है थ्री प्लस थ्री भी ऐड आप करते हैं तो आ जाएगा कितना, सिक्स। तो हमने देखा कि इसका हम लोगों ने सेट ए को सेट ए से कार्टेशियन प्रोडक्ट किया था और इसमें से जितना भी ऑर्डर्ड पेयर है कोई भी फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, ऊपर दिए हुए कंडीशन को नहीं ना फॉलो कर पा रहे हैं, तो ये जो है इसमें हम एम्प्टी सेट कहेंगे, ठीक है। एक भी ऑर्डर्ड पेयर मैच नहीं कर रहा है, हम ला ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है ना। तो जिस रिलेशन में, जिस रिलेशन में एक भी ऑर्डर्ड पेयर हम ना निकाल पाए, हम ना निकाल पाए, हम नहीं निकाल पाए, उस रिलेशन को हम लोग एम्प्टी रिलेशन कहते हैं। आगे समझ में? तो इसको कैसे आप डिफाइन करिएगा, if no element of set A is related to any element of set A, ठीक है। इसको लिख दीजिएगा कि if no element of set A, ठीक है, if no element of set A is related to any element of set A, ठीक है, इसमें जो है कोई भी रिलेटेड नहीं होता है। जैसे मान लीजिए अगर सेट ए ले रहे हैं तो सेट ए और सेट ए को अगर आप कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं, उसमें से उसका कोई भी एक भी एलिमेंट अगर दूसरे वाले सेट से रिलेट नहीं हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, एम्प्टी रिलेशन कहते हैं, ठीक है। इसको किस तरह से लिखिएगा दोस्तों, that is relation is equal to phi. हाँ, याद करिए हमने बताया था शुरू में कि फाई को हम लोग क्या कहते हैं, एम्प्टी रिलेशन, ठीक है। R is an empty relation, ठीक है, R is an empty relation, याद रखिएगा R is equal to phi से इसको डेनोट करते हैं, ठीक है। तो R is an empty relation आ गया समझ में दोस्तों। तो इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि सेट पर निर्भर करता है कि वो रिलेशन एम्प्टी होगा या नहीं। सेट पर निर्भर करता है कि वो रिलेशन जो है वो एम्प्टी होगा या नहीं। अब आया समझ में, आ गया ना। तो एक और इंपॉर्टेंट बात बताना चाहेंगे कि जिस रिलेशन में जो भी आपको रिलेशन दिया गया है, अगर वो ऑर्डर्ड पेयर में आ रहा है, ठीक है, अगर वो ऑर्डर्ड पेयर में आ रहा है तो वो जो रिलेशन है वो एम्प्टी रिलेशन कभी भी नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। जैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं ना, दो नन एम्प्टी, इसलिए तो उसको बोलते हैं दो नन एम्प्टी सेट, ठीक है, तभी ना हम लोग उसका कार्टेशियन प्रोडक्ट कर पाते हैं।
ठीक है? तो याद रखिएगा कि कभी भी एम्प्टी रिलेशन जो है वो ऑर्डर्ड पेयर में नहीं होता है। आगे समझ में कुछ कुछ जानकारी आपको मिला होगा, कुछ क्या बहुत मिल गया होगा, ठीक है? एम्प्टी रिलेशन क्लियर हो गया, एकदम क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं यूनिवर्सल की ओर, ठीक है? यूनिवर्सल रिलेशन, देखिए यूनिवर्सल रिलेशन और एम्प्टी रिलेशन को अगर मिला दे तो ये किसमें आता है? ट्राइवियल रिलेशन में, ठीक है? ट्राइवियल रिलेशन में ये दोनों रिलेशन आता है दोस्तों, ठीक है? अब बात करते हैं यूनिवर्सल रिलेशन की, ठीक है? तो यूनिवर्सल रिलेशन का मतलब क्या होता है दोस्तों? यूनिवर्सल रिलेशन का मतलब होता है कि जो भी आपको दो गिवन सेट दिया गया है, चाहे वो सेट ए सेट बी, चाहे वो सेट ए ही दिया गया है या सेट ए ही दिया गया है, ठीक है, आ रहा है समझ में? यानी कि आपके पास कम से कम दो सेट रहना चाहिए, ठीक है, चाहे वो सेट ए हो, चाहे इधर भी सेट ए हो, चाहे वो सेट ए हो इधर सेट बी हो, या पी क्यू इस तरह का सेट हो, ठीक है। दो सेट दिया गया है और वो दोनों सेट के अंदर जो भी एलिमेंट हैं, ठीक है, जो भी एलिमेंट हैं वो एक दूसरे से अगर रिलेटेड में है, ठीक है, रिलेट कर रहे हैं, आ रहा समझ में, तो उसी को हम लोग, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? यूनिवर्सल सेट कहते हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि यूनिवर्सल सेट का मतलब ये होता है कि वो कार्टेशियन प्रोडक्ट के बराबर हो जाए? क्या हम ये कह सकते हैं? बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ साफ-साफ हम आपको ये बात बताए थे कि इसमें जितना भी एलिमेंट है वो आपस में क्या कर रहे हैं? रिलेट कर रहे हैं, यानी कि ऑर्डर्ड पेयर बना रहे हैं। वन जो है वो फोर से बनाएगा, वन जो है वो फाइव से, वन से सिक्स से, इस तरह से, यानी कि वो रिलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं बिल्कुल भी कि यूनिवर्सल रिलेशन के बराबर कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है, ठीक है। जैसे आपने ए क्रॉस ए निकाला था ना, A cross A, A cross B या बी क्रॉस ए, ठीक है, इस तरह का जितना भी आपने कार्टेशियन प्रोडक्ट निकाला था, ठीक है, तो आपको पता ही होगा कि दोनों सेट जो है वो नॉन एम्प्टी होना चाहिए कार्टेशियन प्रोडक्ट अगर निकाल रहे हैं तो, ठीक है ना। आ रहा है ना समझ दोस्तों? तो इसमें बात यही है कि अगर आप कार्टेशियन प्रोडक्ट निकाल रहे हैं, ऑर्डर्ड पेयर में बन रहा है, तो वो यूनिवर्सल रिलेशन के बराबर होगा, ठीक है।
आगे समझ में, जब रिलेशन का ऑर्डर्ड पेयर कार्टेशियन प्रोडक्ट के ऑर्डर्ड पेयर के बराबर हो जाता है, ठीक है, जब रिलेशन के बराबर अगर कार्टेशियन प्रोडक्ट बराबर हो जाता है तो हम उसको क्या कहते हैं, यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं। Are is equal to आप ए क्रॉस ए भी लिख सकते हैं, आर इज इक्वल टू आप ए क्रॉस बी, चाहे P Q M N S T जो भी लिखना चाहते हैं, जैसा भी क्वेश्चन आपके पास दिया गया है उसके अकॉर्डिंग आप यहां पर लिख सकते हैं। ये चीज क्लियर हो गया होगा। आगे समझ में कि कार्टेशियन प्रोडक्ट के ही बराबर होता है यूनिवर्सल रिलेशन, ठीक है, उसी को हम लोग यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं, ठीक है। और यूनिवर्सल रिलेशन को किस तरह से डेनोट करते हैं, देखिए आर और इधर यू रहेगा, सॉरी you इस तरह का, ठीक है, काट देते हैं इसको, और आर इधर यू लिख दिए, यानी कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, जहां भी इस तरह का आपको सिंबल दिखे उसको आप कहिएगा कि ये भाई यूनिवर्सल रिलेशन है। आगे समझ में, अभी तक हमने दो रिलेशन के बारे में पढ़ा, एक एम्प्टी रिलेशन, एक यूनिवर्सल रिलेशन। क्लियर हुआ कुछ कुछ? अब इसी पर आपको क्वेश्चन देते हैं, ठीक है, देखते हैं कि किस तरह का यूनिवर्सल रिलेशन होता है, ठीक है, चलिए देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है, मान लीजिए कि हमने यहां पर सेट ए ले लिया, ठीक है, वन टू ही लिया, ज्यादा बड़ा नहीं लेंगे, नहीं तो फिर ज्यादा समय लग जाएगा, इसलिए आप लोग फिर समझ ही जाएंगे। थ्री और फोर ले लिया हमने, तो इसमें जो है हम लोग कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं, ठीक है, पता ही है किस तरह से कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है। तो यहां पर ए क्रॉस बी हमने निकाला बहुत ही इजी वे में, वन से थ्री में, ठीक है, वन थ्री वन फोर और टू थ्री और टू फोर, यही आपका कार्टेशियन प्रोडक्ट निकला ना। तो क्या इसको हम लोग यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं? बिल्कुल होगा, ये बिल्कुल यूनिवर्सल रिलेशन को फॉलो कर रहा है, क्योंकि अभी हम आपको बताए थे कि वो रिलेशन जो कार्टेशियन प्रोडक्ट के बराबर हो जाए उस रिलेशन को हम लोग यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं। तो लिख दीजिए is a universal relation. Clear हो गया। अब एक और एग्जाम्पल लेकर के आपको दिखा रहे हैं, मात्र एक एग्जाम्पल और सीखने के लिए, ठीक है। जितना हम लोग डीप सीखेंगे उतना हम लोग का बेस मजबूत होगा। सपोज that, मान के चलिए कि एक हम कंसिडर करते हैं, कंसिडर्ड, कंसिडर्ड ए रिलेशन, ठीक है, कंसिडर्ड ए रिलेशन, मान लीजिए उस सेट का नाम लिख दिए set A is equal to उसके अंदर जो एलिमेंट है वो लिख देते हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये हमने एक एलिमेंट लिख लिया और उसी के साथ एक रिलेशन लगा दिया। कौन सा ये रिलेशन है? इसमें हमने लिख दिया कि ए और बी जो एलिमेंट है, ये तो पता ही होगा कौन क्या होता है। ए और जो बी है वो सच डैट, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। और एक लिख दिया ए माइनस बी, यानी कि mod A minus B is greater than equal to zero, ठीक है। ये एक रिलेशन हमने लिख दिया। अब आपको ये बताना है कि ये जो रिलेशन है क्या ये यूनिवर्सल रिलेशन को फॉलो कर रहा है, सेटिस्फाइड कर रहा है, आपको ये बताना है, ठीक है। तो एक बात याद रखिएगा, कंफर्म है कि कभी भी अगर कोई भी रिलेशन के अंदर mod A minus B greater than equal to zero रहे, कितना भी आप कोशिश करिएगा वो जीरो से ज्यादा ही होगा, ठीक है। क्योंकि आप जो भी इंटीजर यहाँ पर लिखिएगा वो शुरुआत करिएगा वन टू थ्री फोर से ही शुरू करिएगा, ठीक है। तो आप कितना भी कोशिश करिएगा वो जीरो से बड़ा ही होगा या तो फिर जीरो के बराबर होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सेट ए, जैसे यहाँ पर सेट ए है ना, और सेट ए में आप कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं, उसमें जितना भी एलिमेंट है, कोई सा भी आप ऑर्डर्ड पेयर लेते हैं, कोई सा भी ऑर्डर्ड पेयर लेते हैं, वो R is equal to A B such that A mod A minus B greater than equal to zero को सेटिस्फाइड कर देगा, ठीक है, इसको सेटिस्फाइड कर देगा, ठीक है। आगे समझ में यही था, एकदम सिंपल सा भाषा में हम यही कहेंगे कि कार्टेशियन प्रोडक्ट के बराबर जो है यूनिवर्सल रिलेशन होता है, ठीक है। आगे समझ में चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आइडेंटिटी रिलेशन, ठीक है। थर्ड नंबर आइडेंटिटी रिलेशन। अब आइडेंटिटी रिलेशन क्या होता है, तो हम आपको एक सिंपल सा भाषा में कहना चाहेंगे कि आइडेंटिटी रिलेशन का मतलब यही होता है कि आप जो भी, आप जो भी यहाँ पर अगर एक एलिमेंट का नाम रखिए, मान लीजिए ए रखते हैं, तो उसके बगल का जो एलिमेंट है यानी कि जो बी के स्थान पर लिखाता है, तो यहाँ पर भी ए ही लिखाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी इमेज है, जैसे मान लीजिए ये मेरा चेहरा है, ठीक है, अगर यहाँ पर छप जाए, जस्ट टू जस्ट छप जाए, ठीक है ना, इसमें क्या होता है ना कि हर एक एलिमेंट जो है वो अपना ही इमेज दे देता है, ठीक है। अगर ए रखे हैं तो यहाँ पर ए रहना चाहिए, अगर बी रखे हैं तो यहाँ पर बी होना चाहिए, अगर वन रखे हैं तो यहाँ पर भी वन ही होना चाहिए, अगर टू रखे हैं तो टू ही होना चाहिए। अगर यहाँ पर कुत्ता बना दिए, ठीक है, तो यहाँ पर कुत्ता ही रहना चाहिए, ठीक है, सपोज that ही कुत्ता हो, जो भी। तो आइडेंटिटी रिलेशन अब ऐसे आया समझ में? ठीक है कि जो भी आप एक एलिमेंट यहाँ पर रखते हैं, उसी का इमेज यहाँ पर छप जाएगा। ठीक है? इसी को हम लोग सिंपल भाषा में आइडेंटिटी रिलेशन कहते हैं। अब यहाँ पर सेट कैसा होगा, रिलेशन कैसा होगा, अब आपको इस पर ध्यान देना है, ठीक है? एक बात ध्यान से सुनिएगा कि हमारा A A one one two two कब आएगा? कब आएगा दोस्तों? कब आएगा? जब हमारे पास जो सेट है, सपोज़ that, ध्यान से सुनिएगा, जो सेट है हमारे पास दिया हुआ, एक मान लीजिए सेट ए है, उसके अंदर वन टू थ्री एलिमेंट रखे तो क्या हमें यहाँ पर थ्री फोर फाइव सिक्स रखना अच्छी बात है क्या, या रखना चाहिए? तब क्या आइडेंटिटी रिलेशन आ जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप ही समझिए कि अगर फोर फाइव सिक्स रखते हैं सपोज़ that, और इन दोनों में अगर रिलेट कराते हैं तो वन का फोर के साथ हो जाएगा तो वन फोर आ जाएगा ना, फिर वन फाइव आ जाएगा, वन सिक्स आ जाएगा। तो हम आपको बताए थे क्या कि आपको जो है कैसा लाना है, वन वन लाना है, टू टू लाना है। तो साफ बात यही है कि आपको यहाँ पर दूसरा तरफ जो सेट रहेगा वो किस तरह का रहेगा, जो भी सेट ए के अंदर जैसा एलिमेंट है वैसा ही एलिमेंट यहाँ भी रहना चाहिए, तभी आइडेंटिटी रिलेशन हो पाएगा। ठीक है, अब तो हो सकता है ना कि वन वन के साथ हो जाएगा, टू टू के साथ हो जाएगा रिलेट, थ्री थ्री के साथ रिलेट होगा। आया समझ में? आया ना समझ में? तो ऐसा अगर आपके पास एलिमेंट है, उसका पेयर है, तो आप उसको आइडेंटिटी रिलेशन कह सकते हैं। अब बात आता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का। तो आप ही सोचिए दोस्तों, अगर हम वन वन के साथ तो लगा देते या वन टू के साथ लगाते, फिर वन थ्री के साथ लगाते, तो क्या, तो क्या देखिएगा ध्यान से, क्या वन टू आइडेंटिटी रिलेशन में शामिल हो पाएगा? नहीं हो पाएगा शामिल। ठीक है, क्योंकि हम आपको क्या बताए थे कि यहाँ पर आपको वैसा एलिमेंट को चूज करके लिखना है जो आइडेंटिटी रिलेशन को फॉलो करता है। ठीक है, तो वन का वन के साथ होगा, टू का टू के साथ और थ्री का थ्री के साथ रिलेट होगा। आया समझ में? दोनों सेट के अंदर जो एलिमेंट है वो सेम रहने चाहिए, चाहे आप इसको सेट ए मान लीजिए, चाहे आप सेट बी ही मानिए, लेकिन इसके अंदर का जो एलिमेंट है वो सेट ए के हिसाब से ही रहना चाहिए, एकदम सेम टू सेम। आया समझ में? तो इसमें वन टू नहीं होगा, इसमें वन थ्री भी नहीं होगा, नहीं ना होगा, इसमें कौन होगा? टू टू होगा, थ्री थ्री होगा। ठीक है, लिख देते हैं टू टू होगा, थ्री थ्री होगा।
इसी तरह से आपको चूज करना है। आगे समझ में आया? अब थोड़ा सा इसको हम लोग समझते हैं कि क्या कहते हैं, कैसे आइडेंटिटी रिलेशन को एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, जब भी, भी आइडेंटिटी रिलेशन, the identity बता रहे हैं, identity relation is a set of, set of all ordered pair. पहली तो बात यह कि ऑर्डर्ड पेयर होना चाहिए। तो कैसा ऑर्डर्ड पेयर होना चाहिए? वन वन के फॉर्म में, टू टू के फॉर्म में, थ्री थ्री के फॉर्म में होना चाहिए। तो यहाँ आपको लिख के दिखा रहे हैं कि इसका जो एलिमेंट है, यानी कि मान लीजिए ए बी लिख दीजिए, मान लीजिए ये ए है, ये बी है, मान लीजिए ये ए है या बी है, तो इसका जो एलिमेंट है वो कैसा होना चाहिए? हम यहाँ पर ए क्रॉस ए लिए थे ना, लिए थे ना सेट ए क्रॉस ए, तो उसका जो सच डैट बता रहे हैं, सच डैट कैसा होना चाहिए? ए जो है वो बी के बराबर होना चाहिए। तो ऑब्वियसली सी बात है, हम लोग देख भी रहे हैं कि ए जो है वो बी के बराबर है ना। जैसे मान लीजिए ए की जगह पर वन है तो बी की जगह पर भी वन है, इसमें भी कुछ इसी तरह से चल रहा है। आ रहा है ना समझ में? तो ये फॉलो करेगा। अगर ये आप जहाँ भी देखें इस तरह का रिलेशन, तो आप समझ जाइएगा कि वो जो है कैसा है, आइडेंटिटी रिलेशन के जैसा है। ठीक है, A is equal to B. आगे समझ में सिंपल भाषा में कोई दिक्कत नहीं ना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, कभी भी आप आइडेंटिटी रिलेशन को डिनोट कैसे करिएगा, आई फिर यहाँ पर ए रहेगा। ठीक है, इस तरह का जहाँ भी आपको सिंबल देखने के लिए मिलेगा आप उसको कहेंगे क्या, ये भाई आइडेंटिटी रिलेशन है। आ गया समझ में? आइडेंटिटी रिलेशन को हम लोग आई ए से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, इसी चीज को लिख रहे हैं थोड़ा सा अलग टाइप से। और यहाँ पर सच डैट, सच डैट इसको भी कहते हैं। ठीक है, such that A belongs to A, ठीक है, ए बिलोंग्स टू ए और बी जो है वो बिलोंग्स टू ए है, यानी कि सेट ए है। आ रहा है ना समझ में? और एंड लिख दीजिए कि ए के बराबर बी है। क्लियर? हाँ भाई, ये जो है आइडेंटिटी रिलेशन को फॉलो कर रहा है और ये आइडेंटिटी रिलेशन जैसा ही लग रहा है। ठीक है, तो आ गया ना समझ में दोस्तों कि आइडेंटिटी रिलेशन को हम लोग किस तरह से लिखते हैं। अगर कोई भी रिलेशन आपको अगर ऐसा दिखता हो, suppose that one one two two three three ए ए बी बी, इस तरह का रिलेशन जहाँ भी देखने के लिए मिले तो आप इसको कह दीजिएगा कि ये जो है आइडेंटिटी रिलेशन है। आगे समझ में, कोई भी एलिमेंट, कोई भी जैसे यहाँ पर एलिमेंट है, ठीक है, उसी के जैसा इमेज आ जाए, ठीक है, उसी को हम लोग आइडेंटिटी रिलेशन कहते हैं। इस तरह से लिखिएगा, element, element gives image of itself, element gives images itself, उसी का इमेज जो है वो छप जाता है। वन का इमेज वन छप जाएगा, टू। बहुत इजी था दोस्तों, आपको समझ में एकदम अच्छे से आ गया होगा। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो इनवर्स है। इनवर्स से आप क्या समझते हैं कि किसी का कोई भी, जैसे कि पावर में माइनस वन, ठीक है, अ, लगता है बच्चा लोग खेलने लगा। अब जो है हम लोग क्या करेंगे कि इनवर्स रिलेशन को पढ़ेंगे, ठीक है। तो हेडिंग लगाते हैं इनवर्स रिलेशन का, तो फोर नंबर है ना ये, four, inverse relation. Inverse relation से आप क्या समझते हैं दोस्तों? तो आपने ए इनवर्स पढ़ा होगा, ठीक है, या बहुत सारा इनवर्स पढ़ा होगा कोई भी चीज का। जैसे यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं रिलेशन का, तो रिलेशन को हम लोग आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब इनवर्स का मतलब आपको बताए भी थे कि पावर में माइनस वन लग जाएगा, ठीक है। तो इसी को हम लोग आर इनवर्स कहते हैं, ठीक है। R to the power minus one अगर जहाँ भी आपको देखने के लिए मिले, आप उसको कहिएगा क्या कि वो इनवर्स रिलेशन है। अब बात करते हैं कि इनवर्स रिलेशन किसको कहते हैं। बहुत इजी है, एकदम बहुत ही इजी, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हम एक सेट ले लिए, उस सेट का नाम है ए और उसके अंदर एक एलिमेंट है वन टू थ्री, और दूसरी तरफ सेट बी हमने ले लिया, उसके अंदर है फोर फाइव सिक्स, ठीक है। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले तो आर निकालना पड़ेगा, आर नि-, यानी कि आर मतलब रिलेशन निकालना पड़ेगा। तो जरूरी नहीं है कि आप इसको कार्टेशियन प्रोडक्ट करिए और इसका जितना भी ऑल पॉसिबल ऑर्डर आ रहा है, जैसे वन के साथ फोर, वन के साथ फाइव, वन के साथ सिक्स, इस तरह से हम लोग जो निकालते थे ना कार्टेशियन प्रोडक्ट, ठीक है, उसमें से आप कोई सा भी ऑर्डर्ड पेयर, ऑर्डर्ड पेयर मतलब वन टू वन वन जो भी आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। सपोज that एक एग्जाम्पल के थ्रू हम आपको दिखा रहे हैं, हम यहाँ पर ए क्रॉस बी नहीं निकाल रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ पर इसमें से इससे रिलेटेड कुछ कुछ रिलेशन ले रहे हैं। जैसे मान लीजिए हमने ले लिया इधर वन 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 नहीं होगा, वन के साथ फोर, मान लीजिए वन फोर ले लिया हमने, और टू फाइव या तो टू फोर, इसी तरह से कुछ भी रैंडमली हमने उठा लिया, ठीक है, जो कि हो सकता है। पॉसिबल ऑर्डर में से कुछ कुछ पूरा नहीं उठा रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ ले रहे हैं, ठीक है। और थ्री सिक्स ले लीजिए या थ्री फाइव, जो भी जिस तरह से अच्छा जो भी सुटेबल है वो हमने ले लिया, ठीक है। ये बिल्कुल भी ए क्रॉस बी के बराबर जैसा नहीं लग रहा है, ध्यान से सुनिएगा। हमने ये रिलेशन को कुछ कुछ लिया है इसी में से, जो कि मिलता जुलता आप ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपको एग्जाम्पल के थ्रू हम दिखा रहे हैं कि आर इनवर्स का मतलब क्या होता है। अब जैसे यहां पर आर है, इसका जो भी एलिमेंट है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इजी है। जो भी एलिमेंट है, अगर ए की जगह पर आप बी रख दें और बी के जगह पर ए रख दें, यानी कहने का मतलब यह है कि इसको घुमा दें या रिवर्स कर दें, ठीक है, आ रहा है ना समझ में, या इसको उल्टा कर दें, जो भी कहना चाहते हैं आप कह सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहां पर वन फोर लिखा हुआ है, तो आप इसको फोर को इधर ले आइए, वन को इधर ले आइए, यानी कि फोर वन लिख लीजिए, यहां पर फाइव टू लिख दीजिए, यहां पर फोर टू लिख दीजिए। तो इनवर्स अगर आपको निकालना है तो जैसे ही ये लगेगा पावर, तो ये जो रिलेशन था वो कैसा हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पहले ए और बी लिखते थे ना, अब लिखाएगा बी और ए, ठीक है। फोर वन फाइव टू, बहुत सिंपल सा था, बस यही आपका इनवर्स है, ठीक है। बहुत सिंपल सा टॉपिक था ये। और इधर फाइव और थ्री हो गया, इसी को हम लोग इनवर्स कहते हैं। आगे समझ में दोस्तों आ गया ना, जो भी एलिमेंट दिया गया है उसका उल्टा लिख दिए, यानी कि जो प्लेस पर था उस प्लेस से हटा के इधर लिख दिए और इसको इधर लिख दिए, यानी कि इंटरचेंज हो रहा है एक तरह से, ठीक है ना। तो इसी को आप लोग आर इनवर्स कहिएगा। ये चीज क्लियर हो गया यहां तक। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ एक रिलेशन लेते हैं। सपोज that हमने एक आपको आर इनवर्स करके दिखाया, एक और मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल लिए R inverse is equal to, यानी कि जो एलिमेंट है हमने आपको बताया था ना कि हरदम ए और बी लिखते थे ना, अब जो है इसको घुमा दिए हैं, यानी कि रिवर्स कर दिए हैं। तो बी इधर था तो बी इधर ले आए, ए इधर था तो ए इधर ले आए, ठीक है, इधर से लिख दिया इसको और सच डैट लगाए, ए और बी जो है वो बिलोंग्स टू किसके हैं, रिलेशन के, यानी कि जो हमारा रिलेशन था ये आर, देख रहे हैं ना, था ना, उसको हमने क्या किया कि टेढ़ा मेढ़ा कर दिया, यानी कि टेढ़ा मेढ़ा क्या, इंटरचेंजिंग कर दिया, ठीक है, रिवर्स कर दिया। ये आपका क्या है, एक आर इनवर्स है, यानी कि इनवर्स रिलेशन इसको आप कहते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया, बहुत इजी चीज था, बहुत इजी, शॉर्ट में क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं अपने।